मीरा मन माईजी सुरते से समाईजी हंजी दोस्तों वेलकुम बेक टू सिंग लॉक्स अज ती मार्च नू बाबा जी ने डेरा ब्यास विच प्रोग्राम किता अज दशना दा प्रोग्राम सी जो की पंताली मिंट दे सासंग तो बाद होया सासंग करता जी ने पंताली मिंट तक सासंग फरमाया फिर दर्शन दे टाइम बहुत सुंदर शब चल रही सी ते शाम नू चार बजे कोशन अंसदा सेशन स्टार्ट होया ते अज जो जो कोशन पुछे गई सी वोट और हिनाल शॉर्ट विच शेयर किते जानगे ता पहला कोशन इस परकार है बबबा जी परमारत के रस्ते पे चलना क्या इनसान के वश्मे है बबा जी ने इस पर फरमाया कि मालिक ने जो इनसानी जमार दिया है तो इसके साथ मालिक ने हमें वो तरक दिया है तो पहचान करने के हमें खुद को जूर्ट है दूसरा कोशन बबा जी नाम ले के वी मैं पध्धर होई पईएं मैंनों कोच समझ नहीं लगदा की करा बाबाजी ने कहा कि बेटा पर्खों में ना पड़ें दुख सुख धोनों समकर जान और मान अपमाना ऐसी इन सिर्फ पाने विच रहना है बाकी किसे पर्खां विच नहीं पेना अगला स्वाल बाबाजी आप मुझसे गुशा क्यूं हो जाते हो बाबाजी ने कहा बेटा गुरू एक शीशे की तरह होता है जो आप करते हो वही हमें दिखाता है मन हमारे आगे वही लेकर रख देता है जो हम कर्म करते हैं इसलिए हमें लगता है कि गुरू हमसे नराज है बाकी गुरू नराज नहीं होता है कभी ऑर भी बाबाजी ने उससे कुछ समझाया था अगला स्वाल बाबाजी मैं इस दुनिया में नहीं रहना चाहता बाबाजी ने फरमाया बेटा मालिक ने जनम दिया है तो किसी कारणवर्ष जिम्मेवारी है इसलिए हमें जनम दिया है तो उस लड़के ने जोर से कहा जोश में कि ये जिम्मेवारी मेरी थोड़ी है यार बाबाजी को यार कहा बाबा जी ने बड़े ही प्यार से उस बच्चे को समझाया काफी कुछ उसने पूछा जैसे काफी परिशान होगो और बाबा जी ने उसे बड़े ही प्यार से समझाया अगला कुशन बाबा जी हमारे ससंग सेंटर में संगत बहुत कम है बाबा जी ने कहा कि बेटा परमारत विच अपा ने किसे नो फोर्स नहीं करना जीदी मर्जी है आवे जीदी मर्जी है ना आवे अपा ने फोर्स नहीं करना कदेवी कि ये रस्ता अच्छा है ये रस्ता माड़ा है जीदा रस्ता जो हैगा सारे अंदर रस्ता एको जिका है ऐसी इन सिर्फ पर्मात्मा नो मिलना है अगला स्वाल बाबा जी जे पजनसिमन विच नी दावे तांकि ओ सड़ा पजनसिमन रुवान हो जानदा है मतलब की ओ मन्जूर है बाबा जी ने किया कि बेटा ऐसी क्यों पर्खा विच पह जाने है तुस्यम सिर्फ बैठो फिर उसे बिबिजी ने सवाल किता कि बाबा जी की देवी देवता सनू कालदेवाले कर देने बाबा जी ने फरमाया कि बेटा मैं नहीं जानदा जी दी जो मरजी है ओ उत्छे जावे जे ऐसी उद्धर जाके चंगे इंसान बंदे हा बेटा ये smart work क्या होता है उस लेटकी से पूछा फिर बाबयजी ने फरमाया की बेटा hard work तो सुना था लेकिन smart work नहीं सुना था और रही बात hard work और smart work की तो बेटा hard work करके ही हमें महनत की कमाई कहनी चाहिए कोई शौर्ट कट रास्ता ढूंडें तो वो हमारे लिए अच्छी बात नहीं है मेहनत की कमाई करें हार्ड वर्क करें ये सबसे अच्छा है अगला स्वाल बाबा जी मेरे दोस्त केंदे ने कि डॉक्टर या इंजिनियर बांजा में नू सम्झ नहीं आ रही की बना बाबा जी ने मजाग नल किया की बेटा सारियन चिज़ां बोड उत्ते लेके डाट मार जिद उत्ते लागी ओ बांजा ते संगत इस्ते बहुत हसी अगला स्वाल बाबा जी जे किसमत विच कोई चीज़ ना होए लेकिन ऐसी हार्ड वर्क करी जाएए तांकि किसमत दा मनना मनजूर है बाबा जी ने फरमाया कि बेटा जे सच्चे दिन लाल मेहनत करिये बाकी मालिक बक्षिश करूगा बाकी मालिक हमेशा दिन्दा है मालिक कदे माड़ा नहीं करता ये साड़ा मान परखा विचपा दिन्दा है ऐसी सिर्फ सच्चे दिनों मेहनत करनी है बाकी कुछ नहीं अगला स्वार बाबा जी मेनू सारे केंदेने कि तू डेरे ही क्यों ओना है कुमन ले होर वी जगा बहुत ने बाबा जी ने उनों थोड़ाищ वीच किया कि बेटा एकते ऐसी बीता कुमनी होने फिर उस लटके ने किया कि बाबा जी की यह कैस्ता दिया है कि देल नों सकून मिलदा है ताँ उने बाबा जी ने फरमाया कि बेटा जे साणनू कुछ हासिल हुन दा है ताहीं तापे थे होने हैं जेसा नूँ कुछ हासिल ही ना होवे फिर क्यों आई ऐसी है थे फिर एक गर्ल ने कोशन किता कि बाबा जी मेरे माबाप मेरे प्राणू ता बहुत प्यार कर देने लेकिन में नूँ नहीं कर दे ताह तुसी की नूँ कर दे हो सब तो जादा प्यार तुसी बेटिया नूँ प्यार कर दे हो या मुंडिया नूँ बाबा जी ने फरमाया कि हुन में नूँ की दसंदी लूड है फिर उस गर्ल ने कुछ और गल्ला कईया फिर बाबा जी ने उस बेटिया नूँ प्यार नल समझाया कि बेटिया ने ता जाके बीवी दी गोद विच बैठ जाना है संगत इसते नाली नाल हसी गई बेटिया ने ता अग्गे जाके राज करना है ते उन्हा ने ता बीवी दी जाके गोद विच ही बैना है बाकी कुछ नहीं बेटा ताँ बाबाजी ते कैन दा एही मतलब सी ते अगे भी उन्हों ने कोशना से सुच किया भा कि कि बेटिया दे नाल उन्हों ज़ादा प्यार है क्योंकि लटके डोल जान देने बेटिया नहीं करे डोल दिया अनुमानी देका जूया दादा स्वाम